अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? आप सब लोग अपने अपने घरों में मज़े में होंगे। लॉकडाउन की वजह से सब लोग अपने घरों पर ही होंगे। इस मर्तबा गर्मियों की छुट्टियां बहुत ज़्यादा लंबी हो चुकी हैं। मुझे इस बात की खुशी हो रही है कि मैं आपके सामने एक तालीमी वीडियो लेकर हाजिर हुई हूँ। मैंने एक सबक ऑनलाइन इसमें पढ़ाया है, आप देखेंगे। तो चलो हम ऑनलाइन एक वीडियो देखेंगे। सबक का नाम है hawa ka dabav, air pressure. यह सबक जुग्राफिया की जमात हफ्तम की किताब से लिया गया है। इस वीडियो को तैयार करदा मैं पटेल आरिफा अब्दुल हमीद, ज़िला परिषद उर्दू स्कूल Degaon, ज़िला Solapur. तो चलो आज हम देखेंगे hawa ka dabav. सातवीं जमात की किताब में कुदरती वसाइल की खुसूसियात, इस सबक के तहत हवा वज़न रखती है, ये तजुर्बे करके दिखाए गए हैं। एक स्ट्रॉ लें और दो गुब्बारे, एक गुब्बारे में हवा भर भरें और स्ट्रॉ के एक सिरे पर बांध दें और दूसरे सिरे पर बगैर hawa ka dabav, बगैर हवा भरे हुए गुब्बारे को बांध दें। स्ट्रॉ के दरमियान धागा बांध दें। आप देखेंगे कि हवा से भरा हुआ गुब्बारा नीचे की जानिब हो गया, यानी हवा वज़न रखती है। इसी तरह से दूसरा एक तजुर्बा करके दिखाएंगे। एक गिलास में पानी लेंगे और इसके दरमियान एक स्ट्रॉ रखेंगे। दूसरा स्ट्रॉ की मदद से फूंक मारेंगे। फूंक मारने की वजह से स्ट्रॉ पर हवा का दबाव पैदा होगा और पानी फव्वारे की शक्ल में उड़ता हुआ नजर आएगा। इससे साबित होता है कि हवा दबाव रखती है। मैं और एक तजुर्बा आपको बताना चाहती हूँ।
एक बगैर सुई वाला इंजेक्शन लें। दबाव के सिरे को खींचने और दबाने पर वो आसानी से दब जाएगा और खींच जाएगा। लेकिन जब हम इसके सुराख पर अपना अंगूठा रख लेते हैं तो वो दबाने पर नहीं दबता। कितनी भी कोशिश करें तो वो नहीं दबेगा। क्यों? क्योंकि वहाँ पर hawa ka dabav काम कर रहा है। ये जुग्राफियाई वजूहात हैं। Hawa ka dabav, हवा के दबाव की वजह से फ़िज़ा में आंधी, बारिश जैसी तब्दीलियाँ होती हैं। Hawa ka dabav ज़मीन पर यकसां नहीं होता, वो वक्तन फ़वक्तन तब्दील होता रहता है। हम जैसे जैसे बुलंदी पर जाएंगे hawa ka dabav कम होता है। मुकाम की बुलंदी और hawa ka dabav. ज़मीन पर, ज़मीन के गिर्द आबी बुखारात, गर्द गुबार जैसे अज्जा होते हैं, लेकिन जैसे जैसे हम बुलंदी की तरफ जाएंगे hawa ka dabav कम होता है और सतह समंदर पर, सतह ज़मीन पर hawa ka dabav ज़्यादा होता है। देखो यहाँ बताया गया है तस्वीर में, बुलंदी पर hawa ka dabav कम है और सतह ज़मीन पर hawa ka dabav ज़्यादा है। हवा का दर्ज हरारत और hawa ka dabav. दर्ज हरारत भी हवा के दबाव पर काफ़ी असर रखती है। हम इसको तजुर्बे के ज़रिए देखेंगे। एक आसमानी कंदील लें, इस कंदील में एक मोमबत्ती रखें और मोमबत्ती को जलाएंगे। जब मोमबत्ती से हरारत पैदा होगी तो कंदील आसमान की तरफ जाने लगेगा। दर्ज हरारत की वजह से hawa ka dabav कम हो गया और कंदील ऊपर की ओर जाने लगी। इस तरह दर्ज हरारत के पट्टों और हवा के पट्टों का गहरा ताल्लुक है। मंतक़ हारा यानी ख़त इस्तिवा, यहाँ पर दर्ज हरारत ज़्यादा होने की वजह से hawa ka dabav कम है। तीस दर्जे से छियासठ दर्जे तक दर्ज हरारत कम होने की वजह hawa ka dabav ज़्यादा होता है, जो मंतक़ मुअतदिला में दिखाया गया है। अब हम कुछ सवालात देखेंगे।
मंतक़ा हारा के इलाकों में हवा के कौन से दबाव के पट्टे ख़ास तौर पर पाए जाते हैं? मंतक़ा हारा के इलाके में हवा के कम दबाव के पट्टे पाए जाते हैं। कुतबी हवाएं कौन से दबाव के पट्टों से मुंसलिक हैं और ये कौन से मंतक़े में चलती हैं? कुतबी हवाएं ज़्यादा दबाव के पट्टे से मुंसलिक हैं जो मंतक़ मोतदिला में चलती हैं। मंतक़ हारा के इलाके में हवा के कम दबाव के पट्टे के वजूद हैं, इसके आने की क्या वजह है? मंतक़ हारा में दर्ज हरारत ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से कम दबाव वाले पट्टे वजूद में आते हैं। मंतक़ मोतदिला में चलने वाली हवाओं का ताल्लुक hawa ka dabav के किस पट्टे से होता है? मंतक़ मोतदिला में चलने वाली हवा का ताल्लुक hawa ka dabav ज़्यादा होने से ज़्यादा दबाव के पट्टे पैदा होते हैं। कम दबाव के पट्टे कौन कौन से अर्जुल बलद के दरमियान हैं? देखो, इस शक्ल में बताया गया है लाल निशान से कम दबाव के पट्टे ख़त इस्तवा यानी सिफर से पाँच अर्जुल बलद के दरमियान पाए जाते हैं। सतह ज़मीन पर hawa ka dabav के पट्टे। सतह ज़मीन पर ज़मीन पर सूरज की हरारत गैर मसावी होती है। ख़त इस्तवा, कुतुब शुमाली, कुतुब जुनूबी पर दर्ज हरारत गैर मसावी होता है। हम ये hawa ka dabav पर हवा के दर्ज हरारत के पट्टों का hawa ka dabav पर असर पड़ता है। अब हम देखेंगे इस्तवाई कम दबाव का पट्टा। ख़त इस्तवा पर सूरज की रोशनी उमूदन पड़ती है। ये उमूदन रोशनी ख़त सरतान से ख़त जद्दी के दरमियान होती है। यहाँ का दर्जा हरारत बहुत ज़्यादा होने की वजह से हवा गर्म होकर फैलती है और हल्की होकर आसमान की तरफ बुलंद होती है। इसी वजह से सिफर से पाँच यहाँ हवा का कम दबाव का पट्टा तैयार होता है। अब देखेंगे वस्ती अर्जुल बलद ज़्यादा दबाव के पट्टे। ख़त इस्तवा की गर्म हवा बुलंद होकर शुमाल जुनूब में बहने लगती है। यहाँ का दर्जा हरारत कम होने की वजह से ज़्यादा दबाव के पट्टे वजूद में आते हैं। ये हवाएं बिल्कुल खुश्क होती हैं। इन इलाकों में बारिश नहीं होती, जिसकी वजह से रेगिस्तान वजूद में आते हैं।
अब हम देखेंगे ज़ेर कुतबी कम दबाव के पट्टे। यहाँ ज़मीन की रगड़ और ज़मीन के सुकड़े हुए हिस्से और ज़मीन की महवरी गर्दिश की वजह से यहाँ की हवा बाहर फेंकी जाती है और 55 से पैंसठ के दरमियान का हवा, दरमियान में कम hawa ka dabav होता है। अभी हम देखेंगे कुतबी ज़्यादा दबाव के पट्टे। यहाँ पर साल भर दर्ज हरारत सिफर होता है, इसीलिए यहाँ hawa ka dabav ज़्यादा होता है। शुमाल और जुनूब पर पड़ने वाली सूरज की रोशनी की वजह से मुसलसिल हवा के दबाव के पट्टे सरकने लगते हैं। इन दबाव के पट्टों को एहतिज़ाज़ कहते हैं। अब हम देखेंगे ख़त मसावी बार। नक्शे पर यकसां hawa ka dabav रखने वाले मकामात को जिस खत के ज़रिए जोड़ा जाता है, इस खत को ख़त मसावी बार कहते हैं। खुतूत मसावी बार एक दूसरे के मुतवाज़ी होते हैं। देखो, ये एक दूसरे के मुतवाज़ी हैं। कौन से अर्जुल बलद पर कम और ज़्यादा दबाव है, ये भी जाहिर किया जाता है। बर आज़मों, बहर आज़मों पर खुतूत खुतूत मसावी बार का दरमियानी फासला भी बताया जाता है। शुमाल और जुनूब कुर्रों में खुतूत मसावी बार का मुवाज़ना किया जाता है। हमने अभी हवा के दबाव की मालूमात हासिल की है। अब तुम घर पर बैठकर ये सवालात के जवाब हल करेंगे। वीडियो पॉज करके आप लिख सकते हैं, सवालात के जवाब लिख सकते हैं। उन सवालात के जवाब को मुझे व्हाट्सएप के ज़रिए भेज दें। आपने जो अभी इस वीडियो को देखा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।